hello dosto, welcome back to my channel. आज हम बात करने वाले हैं whatsapp के बारे में कि whatsapp को computer में कैसे उपयोग किया जाता है, कि जो whatsapp हमारा फ़ोन में यूज़ कर रहे हैं वही whatsapp हमारे computer में चले। तो आज इसी के बारे में हम बात करने वाले हैं। अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं करा तो भैया रेड कलर के सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करके सब्सक्राइब कर लो और पास में बने घंटी का आइकन को भी दबा दो, जिससे आपको हमारे नए नए लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिलता रहे। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले आ जाना है आपको, सबसे पहले आपको ज़रूरत पड़ेगी अपने laptop फ़ोन दोनों को पास में ही रख लेना है और आ जाना है अपने computer की स्क्रीन पर। वहाँ आपको एक कोई भी ब्राउज़र ओपन कर लेना है। सिंपली उसमें सर्च बार में आपको सर्च करना है whatsapp वेब। तो आप सर्च बार में क्लिक करना है तो कुछ इस तरह का पेज आपके सामने ओपन हो जाएगा। यहाँ से आपके फर्स्ट वाले लिंक को जो है ओपन कर लेना है। तो एक न्यू पेज आपके सामने ओपन हो जाएगा जो whatsapp का पेज होगा। यहाँ से आपको एक क्यूआर कोड जो है देखने को मिलेगा और यहाँ पर लिखा हुआ to use WhatsApp on your computer. तो यहाँ आपको जाना है अपने फ़ोन में और फ़ोन में जाने के बाद whatsapp में वहाँ आप मेनू पर क्लिक करना है, उसके बाद सेटिंग में, उसके बाद whatsapp वेब पर क्लिक करना है। वहाँ आपको क्यूआर कोड स्कैन करने के लिए आ जाएगा, वहाँ आपको क्यूआर कोड स्कैन कर लेना है। अगर आपको यहाँ समझ में नहीं आया तो मैं आपको फुल वीडियो यहाँ दिखा देता हूँ। यहाँ आपको फुल वीडियो देखने को मिल जाएगी, जिससे आप बड़ी आसानी से उसका यूज कर सकते हैं। तो यहाँ सिंपली आपको जाना फ़ोन में, फ़ोन में whatsapp ओपन करने के बाद आपको साइड में थ्री बटन पर दे रखे हैं उन पर क्लिक करना है आपको क्यूआर, फिर whatsapp वेब में जाना है, वहाँ आपको उस पर क्लिक करेंगे तो क्यूआर कोड स्कैन करने के लिए आ जाएगा। वहाँ आपको क्यूआर कोड जो आपके computer में दिखाई दे रहा है उसे स्कैन कर लेना है। सिंपली जो आपके फ़ोन के whatsapp की स्क्रीन है वो computer में ओपन हो जाएगी। तो दोस्तों फिलहाल इस वीडियो में इतना ही था, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय, वंदे मातरम। दोस्तों अगर वीडियो अच्छी लगे तो कमेंट करके ज़रूर बताना वीडियो कैसी लगी। Thanks for watching, bye bye.